तो बड़ा सर्कल बड़ा सर्कल क्या है बड़े सर्कल का एरिया मैं अगर रिंग का एरिया लिखूंगा तो रिंग एरिया क्या हो जाएगा बड़ी रेडियस है आर वन तो ये जागी सर्कल का एरिया पाई आर वन स्क्वेर माइनर चोटी radius है चोटा circle पाई R2 square तो यह ring का area जाएगा R1 क्या है radius of cone और R2 है radius of cylinder तो हमें अगर cone को orange paint करना है तो orange painted area क्या होगा वो हो जाएगा इसका c a से πाई R1 L प्लस यह ring का area पाई R1 square माइनस पाई R2 square अब हमें R1 और R2 चाहिए L तो हम निकाल देंगे L कैसे निकालेंगे सबसे पहले इसकी statement को हम देखते है लिखावाद the base of the conical portion has a diameter 5 cm मतलब जो conical section का base है मतलब यह यहां से लेकर यहां तक यह कितना है 5 है while the base diameter of the cylindrical portion is 3 cm मतलब यह यह वाला यह 3 है तो हम यह कह सकते कि जो छोटा circle है यह वाला उसका diameter 3 है तो उसकी radius क्या हो जाएगी 1.5 3 का half और बड़ा वाला जो circle है यह वाला बड़ा यह ऐसे करके कुछ भी उसका diameter 5 है तो इसकी radius क्या हो जाएगी 5 का half तो radius हो जाएगी 5 का half 2.5 तो यह क्या है यह है आर टू ठीक है नहीं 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 आर टू नहीं है बड़ा वाला circle आर वन है तो हमारे बास आर वन हो गया आर वन बड़ा वाला circle 5 का half 2.5 और आर टू हो गया आर टू मतलब छोटा वाला circle उसकी radius 1.5 अब बात आती है आर वन आर टू तो आ गए L कैसे आएगा L L के लिए वोई तरीका अपनाते है यह है 5 तो इसकी half यह 2.5 और यह given है 6 ठीक है तो हम triangle बना के निकाल सकते हैं इसकी तो यह हो गया तुमारा 6 यह हो गया 5 का half 2.5 और यह इसकी L 90 degree है L हो जाएगा 6 square प्लस 2.5 का whole square का root तो यह जाएगा 6 square प्लस 2.5 का square तो यह calculator से आप निकाल लोगे यह जाएगे 6.5 cm L तो अब यहाँ पर रखने से पहले मैं एक चीज बदा चुका हूँ कि जब कुछ common आ रहा हो तो ले लिया का दो ठीक है तो यहाँ पर आरवन ने आरवन पर जान ही है सब में से पाई बाहर आ रहा है तो पाई ले लो तो यहाँ पर भी देखो कमाल क्या कमाल यह एक आइडेंटी है a square minus b square यह होता है a plus b a minus b यह क्यों लिखा जा रहा है क्योंकि देखो r1 क्या है 2.5 ठीक है अगर मैं a हो गया तुमारा r1 और b हो गया r2 तो r1 plus r2 और r1 minus r2 यह simplify कही होगा क्यों 2.5 plus 1.5 क्या आएगा इन दोनों का addition हो आएगा 4 और इन दोनों का subtraction 2.5 minus 1.5 तो 2.5 में से 1.5 गया 1 तो यह आगया 4 शुमारा आभिवड़ा चीक होगा एगरणा पिला भाग़ा ÀLE एगर的 होगार अबफेश्टी वह एगवड़ा पर पालेग़ा धना हग़आ पmod़्चर्कैंपळाभ, पूभकैंवभकैंप़?